इस वीडियो में हम दा लिटिल रेड हैन ये स्टोरी पढ़ेंगे और फिर उसका मतलब समझेंगे तो सबी स्टुडेंट्स मेरे बाद रिपीट करें दा लिटिल रेड हैन लिटिल रेड हैन लिट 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 रेड हैन Grain of wheat Who will Sow the wheat She said Not I Said the duck Not I Said the cat Not I Said the dog Very well then Said the Little red hen Little red hen I will I will Sow she Sow the wheat Sow the wheat After some time After some time The wheat The wheat Grow tall Tall Is about to Dheyan Dheya That G R E W Is word Go Grewe Nahin Pada Jai Go Grow Pada Go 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 As Dheyan Cos If you Grow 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 tall With ears full of grain Who will cut the wheat Ask the little red hen not I, said the duck, not I, said the cat, not I, said the dog, very well then, said the little red hen, I will, so she, cut the wheat, Now, she said, who will, thresh the wheat, not I, said the duck, not I, said the cat, not I, said the dog, very well then, said the little red hen, I will, so she, so she, threshed, the wheat, When the wheat, when the wheat, was, was, threshed, she said, she said, who will, who will, grind the wheat, grind the wheat, Not I, said the duck, not I, said the cat, not I, said the dog, very well then, said the little red hen, Little red hen, I will, I will, so she, so she, ground the wheat, ground the wheat, when the wheat, when the wheat, was ground, was ground, into flour, into flour, into flour, she said, she said, who will, who will, bake the bread, bake the bread, Not I, not I, said the dog, not I, said the cat, not I, said the dog, very well then, said the little red hen, little red hen, I will, and she, baked the, lovely, loaf of bread, then she, said, who will, eat the bread, oh, I will, I will, said the dog, oh, I will, said the cat, oh, I will, said the dog, oh, no, you want, said the little red hen, little red hen, I will, I will, and she called, and she called, her chicks, her chicks, and they, and they, all, all, add up, add up, the lovely, the lovely loaf of bread, very good, आपने मेरे साथ यहां तक स्टोरी रिडिंग की प्रेक्टिस की, अब हम शॉट में इस स्टोरी का मतलब समझेंगे, ताकि ये वीडियो जादा लंबी न हो जाए, एक लाल मुर्गी खेट में, बिल्ली, कुत्ते, और बतख के साथ रहा करती थी, एक दिन उसे गेहों के कुछ दाने मिलते हैं, तो मुर्गी कहती है, कि इन दानों को कौन बोएगा, तो बतख, बिल्ली और कुत्ता कहता है, मैं नहीं, मैं नहीं, मैं नहीं, तो मुर्गी कहती है बहुत अच्छा तो फिर ठीक है मैं ही कर लोंगी और इस तरह वो दाने बो देती है कुछ वक्त के बाद उन दानों से फसल उकती है तो मुर्गी कहती है कि इन फसलों को आप कौन काड़ेगा तो बिल्ली बताख और कुटा तीनों कहती है कि मैं नहीं मैं नहीं मैं नहीं तो मुर्गी कहती है बहुत अच्छा फिर मैं ही कर लोंगी इस तरह मुर्गी फसल काटी है फिर मुर्गी कहती है कि इन फसलों से दाने कौन अलग करेगा तो बताख, बिल्ली और कुत्ता तीनों कहती है कि मैं नहीं, मैं नहीं, मैं नहीं मुर्गी कहती है बहुत अच्छा फिर मैं ही कर लूँगी इस तरह मुर्गी फसलों को पटक कर गेहों के दाने फसलों से अलग करती है फिर मुर्गी कहती है कि गेहों को कौन पीसेगा तो बतख, बिल्ली और कुटता तीनों कहते कि मैं नहीं, मैं नहीं, मैं नहीं मुर्गी कहती है बहुत अच्छा, फिर मैं कर लोंगी इस तरह मुर्गी गेहों के दाने पीशती है फिर मुर्गी कहती है कि इन आटों से रोटी कौन पकाएगा तो बतख, बिल्ली और कुटा तीनों इंकार कर देते हैं तो मुर्गी कहती है बहुर अच्छा फिर मैं करती हूँ इस तरह मुर्गी आटे से रोटी पकाती है आटे से रोटी पक जाने के बाद मुर्गी कहती है कि अब इन रोटीयों को कौन खाएगा तो बदा, बिली और कुट्ता तीनों कहते हैं मैं खाऊंगा, मैं खाऊंगा तो मुर्गी कहती है नहीं तुम सब नहीं मैं खाऊंगी और वो अपने चूजों को बुलाती है और मुर्गी और उसके चूजे सब मिलकर रोटियां खाते हैं तो बचो इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करें और आपको पढ़ना सिखाने के लिए ही इस तरह की एजुकेशनल वीडियो बनाई जाती है तो आप इस चैनल को ज़रू सब्सक्राइब करें और इस चैनल को ज़रा से ज़रा शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग